बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। 7th क्लास के बच्चे, आपके इंग्लिश टेक्स्ट बुक में हमने आज ग्रामर वर्क करना है जो आपके टेक्स्ट बुक के 18 पर है। ग्रामर वर्क में हमने आज present, present perfect continuous tense के साथ डील करना है। ये देखना है कि कैसे बनाना है। प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस बनाने के लिए हम क्या करते हैं, एक फॉर्मूला है हैज़ या हैव, हैज़ हैव के साथ हम बीन और प्लस इंग फॉर्म लगाते हैं। किसके साथ? जो वर्ब की पहली फॉर्म होती है, यानी कि present participle, present, present participle जो फॉर्म ऑफ वर्ब की होती है, यानी कि वर्ब की पहली फॉर्म जो होती है, जब हम प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस बनाते हैं तो हम हैज़ या हैव या बीन और जो प्रेजेंट पार्टिसिपल होता है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, उसके साथ हम इंग लगाते हैं। और जो हैज़ है, हैज़ हम जो थर्ड पर्सन सिंगुलर्स होते हैं, फॉर एग्जांपल शी के साथ या ही के साथ हम हैज़ इस्तेमाल करते हैं। ये जो हेल्पिंग वर्ब है हैज़ या, अ, ऑक्सिलरी वर्ब है, ये जो हैज़ है हम ही शी के साथ इस्तेमाल करता है, करते हैं, या इट के साथ इस्तेमाल करते हैं, या जो वर्ब की थर्ड पर्सन या थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट्स हैं उनके साथ इस्तेमाल करते हैं। ये क्या है, ये थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट्स हैं, इनके साथ हम क्या करते हैं इस्तेमाल, यानी कि शी, ही, इट या और कोई थर्ड पर्सन सिंगुलर हो उसके साथ किसी का नाम हम ले लें, एक ही आदमी हो, एक ही चीज़ हो, तो उसके साथ हम हैज़ इस्तेमाल करते हैं। अब रहा मसला हैव का, हैव बच्चों हम आई के साथ, यू के साथ, वी के साथ, दे के साथ इस्तेमाल करते हैं। और जो बाकी प्लूरल सब्जेक्ट्स हैं, प्लूरल सब्जेक्ट्स, उनके साथ हम क्या करते हैं, हैव इस्तेमाल करते हैं। यानी कि हैव जो आई है ये फर्स्ट पर्सन सिंगुलर है, यू सेकंड पर्सन सिंगुलर भी है, प्लूरल भी है, और वी ये फर्स्ट पर्सन प्लूरल है, दे थर्ड पर्सन प्लूरल है। और बाकी जो किसी, जब हम किसी का नाम लेते हैं, वो एक से ज़्यादा आदमी हों, एक से ज़्यादा चीज़ हो, तो उनके साथ हम हैव इस्तेमाल करते हैं। ये भी ऑक्सिलरी वर्ब है, ये हेल्पिंग वर्ब है। तो ये जो present perfect continuous tense है, ये वहाँ हम इस्तेमाल कर सकते हैं कि जो काम पास्ट में स्टार्ट हुआ हो और अभी भी चलता हो, अभी ख़त्म नहीं हुआ हो, तो वहाँ हम present perfect continuous tense इस्तेमाल करते हैं। यानी कि पास्ट में काम स्टार्ट हुआ हो और अभी भी चल रहा है, तो वहाँ हम present perfect continuous tense इस्तेमाल कर करते हैं। तो उसके लिए जो फार्मूला है has have plus been plus ing, और वर्ब की पहली जो फॉर्म है प्रेजेंट पार्टिसिपल, उसके साथ हम ये चीज़ें इस्तेमाल करते हैं। तो <clears throat> फॉर एग्ज़ाम्पल हमारे पास एक एग्ज़ाम्पल है, ही को हम ले लें तो ही के साथ हमने ये हैज़ इस्तेमाल करना है, ही हैज़। और अगर काम पास्ट में स्टार्ट हुआ हो और अभी भी चल रहा हो तो बीन हम इस्तेमाल करेंगे, he has been, he has been. यहाँ पे हम लिखेंगे play, present participle form of verb है, इसके साथ हम इंग इस्तेमाल करेंगे, इंग फॉर्म हुआ playing, he has been playing since, since morning, he has been playing since morning, यानी कि वो सुबह से खेल रहा है। ये काम सुबह स्टार्ट हुआ है और अभी भी ख़त्म नहीं हुआ है, कि यानी कि हम कह रहे हैं कि सह वन सह सुबहन पे गिंदान, सुबहन पे वन वनुक तामत सह गिंदानी, यानी कि सह सुबहन पे कोर्मुत, सुबह कोर्मुत स्टार्ट गिंदुन, वहीं तह गिंदान। तो यह वुचान यह present perfect continuous tense perfect यम सत हावान कि यह हसा गो हैज़ तो बे बीन सत बनान बस बनान परफेक्ट तो कंटिन्यूस त बनान यह वर्ब फर्स्ट फॉर्म अत सत इंग फॉर्म लगावान। तो लिहाजा he has been playing since morning, ये वर्ब की जो पहली फॉर्म इसके साथ इंग फॉर्म लगता है और हैज़ या हैव उसके उसके साथ बीन लगता है तो ये present perfect continuous tense बन जाता है। अगर हम दूसरी मिसाल ले लें, फॉर एग्जांपल बच्चों दे है, ये प्लूरल सब्जेक्ट है, थर्ड पर्सन प्लूरल सब्जेक्ट है, तो दे के साथ अभी आपने देखा कि थे दे के साथ हम हैव लगाते हैं, they have, उसके बाद हम बीन लगाएंगे, they have been, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म वर्क और जो प्रेजेंट पार्टिसिपल है उसके साथ या वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ हम इंग लगाते हैं, they have been working for five years, they have been work working for five years, वो पिछले पाँच साल से काम कर रही हैं, पिछले पाँच साल से। जब हमें पीरियड ऑफ टाइम दिखाना हो तो हम फॉर इस्तेमाल करते हैं, और जब हम पॉइंट ऑफ टाइम दिखाना है तो हम सिंस इस्तेमाल करते हैं। ठीक है ना बच्चों? तो बच्चों उम्मीद है कि आज आपने इसका ये, ये present perfect continuous tense कैसे बनाना है, how it is to be framed, you need to know that with <coughs> has or have, how to make it, you have to use has, have plus been plus ing form with the present participle form of the verb. Or you know that has is used with third person singulars, that is she, he, it, or any other third person singular subject, and have is used with first person singular, that's I, second person or second person singular plural, that's you, first person plural, that's we, third person plural, that's they, and other plural subjects we use have. तो बच्चों उम्मीद है कि आपको ये समझ आया होगा। तो इजाज़त दीजिए कल तक, खुदा हाफिज़।